जाहिर है कारिक्रम में नजर डालते हैं देश दुनिया राज जी की प्रमुक खबरों पर सबसे पहले अंतराश्ट्रे खबरे अमेरिका में इंदिनों मौसम के अजीब रंग देखने को मिल रहे हैं और लोग तेज गर्मी से जूच रहे हैं गाजा की अलहली अस्पताल में हुए विस्फोट का फलस्तिनी सरकार लगातार इसराइल पर आरोप लगा रही है इस बीच अमेरिका ने इसराइल का पक्ष लिया है वाइट हाउस का कहना है गाजा अस्पताल विस्फोट के लिए इ इसराइल जमेदार नहीं है इसराइल और हमास के बीच जुद्ध के बीच ब्रिटिन के प्यएम रिशी सुनख गुरुवार को इसराइल पचेगे रिशी सुनख इसराइल में पियम बेंजामीन नित्याहु और रास्टरोपती इसाक हर जोग से मुलाकाद करेंगे गौर र और बंगलादेश के बीच आज पूरे के महरास्टर क्रिकेट एसोसियेशन स्टेटियम में विश्व कप 2023 का सतरवा मैच खेला जाएगा इस मुकाबले के जर्ये जहां भंगलादेश की टीम बापसी करने की कोशिश करेगी वहीं भारतिय टीम इस विश्व कप में जीत का चौका लगाने उत्रेगी दोनों टीमें वंडे विश्व कप में चार बार आमने सामनी आचुकी हैं इन में से भारत ने तीन मुकाबले जीते हैं और बंगलदेश को सिर्फ एक मैच में ही जीत मिली है केरल में राजनीतिक पार्टियों की इसराइल हमास युद्ध को लेकर अलग-लग राय हो सकती है लेकिन बीते आठ सालों से केरल के शहर कन्नूर में कुछ लोग इसराइली पुलिस के साथ मिलकर काम कर रहे है दरसल कन्नूर में स्थित एक फैक्टरी में इसराइली पुलिस की वर्दी तयार होती है और हमास युद्ध के बाद इसराइली पुलिस ने नया ओर्डर दिया है जिससे अधिक मात्रा में वर्दी तयार करने की मांग की गई है करनाचक में मंगलूरों में हिट एंड रन का मामला सामने आया है यहां एक फुटपात पर पैदल जा रही पांच लोगों को कल शाम करीब चार बजे एक तेज रफतार कार ने टकर मार दी दुरगटना में एक महिला की मौत हो गई जबकि चार लोग गंभी रुप से खायल हुए अब बात करते हैं प्रदेश की प्रमुख खबरों की हिमाचल प्रदेश में अब शिक्षकों के तबादले 30 किलो मिटर के दाएरे से बाहर होंगे करीब 80,000 शिक्षकों के तबादलों के लिए प्रदेश की सुखविंदर सिंग सुखु सरकार ने पुराने नियम बदल दिये हैं तबादले करने के लिए सरकार ने दूरी को पांच किलो मीटर बढ़ा दिया है। एक स्थान पर तीन वर्ष का सेवा काल पूरा करने के बाद अब शिक्षकों को 30 किलो मीटर दूर जाना अनिवारिक कर दिया गया है। शिम्ला बिलासपूर फोलेन के जद में आ रहे प्रभावितों को मुआवजा देने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसमें सबसे अधिक मुआवजा लेने वाले प्रभावित को 1 करोड 25 लाग रुपई मिलेंगे। वहीं कुछ प्रभावित ऐसे भी हैं जिन्हें मात्र 50 रुपई मुआवजा मिलेगा। बताया जा रहा है कि ये मुआवजा जमीन के भाव से दो गुना दिया जाएगा। शिमला के ठियोग उपमंडल के तहएट युवाओं द्वारा डाक विभाग में फरजी प्रमान पत्र पर नौकरी लेने का मामला सामने आया है। से कराहती मानवता आनुज आचारे का लेख भी आप यहां पढ़ सकते हैं। और कारेकरम के अंत में बात करते हैं रूजगार की। चर्णिगर पुलिस ने 393 पुरुशों और 223 महिलाओं और 84 एसेम सहित 700 कॉंस्टिबलों की भरती परिक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया है। परिक्षा में शामिल उमीदवार इसे आधिकारिक वेबसाइट चर्णिगर पुलिस डॉट गॉंविन डॉट इन पर जाकर चेक कर सकते हैं। जाहिर है कारेकरम में आज के लिए बास इतना ही बने रहें दिवे हे माचल टीवी के साथ।